Hello everyone, welcome to this channel. I am CS Ritu. आज का वीडियो है vedanta लिमिटेड पे। आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है because vedanta के इन्वेस्टर्स को जिस न्यूज़ का वेट था वो आ चुकी है। कंपनी ने फाइनली अपने फाइनेंशियल ईयर 25 के सेकेंड क्वार्टर के रिजल्ट्स की डेट अनाउंस कर दी है। इस बार कंपनी के नंबर्स की डेट कंपनी ने बहुत लेट अनाउंस की है। नॉर्मली अक्टूबर में ही कंपनी के नंबर्स आ जाते हैं। हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड के रिजल्ट्स अक्टूबर में ही आ गए थे, लेकिन अब आ गई है vedanta लिमिटेड के रिजल्ट्स की डेट। सो क्या है कंपनी के रिजल्ट्स की डेट, कब कंपनी अपने रिजल्ट्स डिस्क्लोज करेगी सितंबर क्वार्टर के और हाफ ईयर एंडेड सितंबर 30 2024 के। इसके अलावा क्या रिजल्ट के साथ dividend का भी मेंशन है बोर्ड मीटिंग के नोटिस में, क्या dividend भी आ रहा है vedanta लिमिटेड में, इसको जानेंगे हम आज के इस वीडियो में। सो ज़्यादा डिटेल वीडियो नहीं होने वाला है क्योंकि रिजल्ट्स का प्रीव्यू अभी आया नहीं है। रिजल्ट का प्रीव्यू जैसे ही आएगा तो इस पर भी सेपरेट वीडियो बना के मैं आपको अपडेट कर दूंगी। कंपनी ने रिजल्ट्स की डेट का अनाउंसमेंट कल लेट नाइट एक्सचेंज फाइलिंग में किया है। बोर्ड मीटिंग का ये नोटिस है जिसमें कि बताया गया है कि कंपनी के नंबर्स आने वाले हैं। यहाँ पर कंपनी ने बताया है कि कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग होगी इसी फ्राइडे नवंबर 8 2024 को। सो इसी वीक में आ रहे हैं vedanta लिमिटेड के फाइनेंशियल रिजल्ट्स, परसों आ रहे हैं सितंबर क्वार्टर के अनऑडिटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स। बट यहाँ पर हम देख सकते हैं dividend का कोई भी मेंशन नहीं है। इस बोर्ड मीटिंग के नोटिस में सिर्फ यही मेंशन है कि कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग होगी जिसमें कंपनी के सेकेंड क्वार्टर के रिजल्ट्स अप्रूव होंगे। नॉर्मली ऐसा होता है vedanta लिमिटेड के केस में कि कंपनी रिजल्ट्स की बोर्ड मीटिंग का नोटिस अलग निकालती है और dividend का नोटिस भी अलग निकाल देती है। तो इस केस में अगर ऐसा होता है, इस मीटिंग के साथ अगर dividend भी आ रहा है तो कल इस पर अनाउंसमेंट हो सकता है vedanta लिमिटेड की तरफ से, लेकिन चांसेस इस चीज़ के मुझे कम लगते हैं। सो अभी के लिए पोजीशन यही है कि vedanta सिर्फ अपने फाइनेंशियल रिजल्ट्स अप्रूव करेगी 8 नवंबर 2024 को। dividend नहीं आ रहा है, dividend का कोई मेंशन नहीं है। सो फोर्थ इंटरिम dividend के लिए vedanta के इन्वेस्टर्स को अभी वेट करना पड़ेगा। नंबर्स कब कंपनी डिस्क्लोज करती है? नॉर्मली कंपनी अपने नंबर्स मार्केट आवर्स के बाद ही डिस्क्लोज करती है क्योंकि कंपनी की अर्निंग की कॉन्फ्रेंस कॉल का टाइम मार्केट आवर्स के बाद ही होता है। इस बार 8 नवंबर को कंपनी की अर्निंग्स की कॉन्फ्रेंस कॉल है, टाइम है 5:30 पीएम से 6:30 पीएम का। नॉर्मली कंपनी के नंबर्स अर्निंग की कॉन्फ्रेंस कॉल से पहले ही आ जाते हैं। सो इस केस में एक्सपेक्टेशन यही रहेगी कि मार्केट क्लोज होने के बाद कंपनी अपने नंबर्स डिस्क्लोज कर देगी। जैसे ही रिजल्ट्स अवेलेबल होंगे इस पर भी डिटेल एनालिसिस हम आपके लिए ज़रूर करेंगे। रिजल्ट्स इस बार के बहुत इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि इस रिजल्ट्स में डी मर्जर का अपडेट आ सकता है, डी मर्जर से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ आ सकती है। कंपनी की लास्ट क्वार्टर की परफॉर्मेंस अगर हम देखें, लास्ट क्वार्टर में अच्छी परफॉर्मेंस vedanta लिमिटेड ने रिपोर्ट करी थी। 35,764 करोड़ का रेवेन्यू था और 5095 करोड़ का नेट प्रॉफिट था। लेकिन लास्ट ईयर सितंबर क्वार्टर में कंपनी ने लॉस रिपोर्ट किया था क्योंकि कोई one time tax adjustment company ने किया था। इसकी वजह से नॉर्मली सितंबर क्वार्टर कंपनी का वीक रहता है। लास्ट ईयर से लास्ट ईयर सितंबर 2022 में कंपनी ने 2687 करोड़ का नेट प्रॉफिट रिपोर्ट किया और रेवेन्यू रिपोर्ट किया था 36,600।
654 करोड़ का। सो इस बार भी देखना होगा कि कैसी परफॉर्मेंस vedanta लिमिटेड रिपोर्ट करती है। इसके अलावा क्योंकि vedanta का डेट ज़्यादा है तो इस तो vedanta के केस में कंपनी की डेट पोजीशन को भी ज़रूर देखना चाहिए। इन सभी पर मैं आपको अपडेट कर दूंगी जैसे ही कंपनी के नंबर्स आएंगे 8 नवंबर को। बट dividend की बात करें तो dividend के लिए अभी इन्वेस्टर्स को वेट करना पड़ेगा, लेकिन इस ईयर में फिर भी लास्ट ईयर के कंपैरिजन में अच्छे dividend vedanta की तरफ से आए हैं। लास्ट ईयर यानी कि फाइनेंशियल ईयर 24 में कंपनी की तरफ से सिर्फ दो बार dividend आए थे और इन डिविडेंड्स का टोटल था 29.5 रुपीज़। इस ईयर में हम देखें फाइनेंशियल ईयर 25 में तीन बार dividend कंपनी की तरफ से आ चुके हैं। 35 रुपीज़ का dividend vedanta लिमिटेड की तरफ से आ चुका है। फोर्थ dividend का भी अनाउंसमेंट हुआ था लेकिन वो कंपनी ने कैंसिल कर दिया। सो अभी के लिए फोर्थ इंटरिम dividend पे कोई अपडेट नहीं है, इन्वेस्टर्स को और वेट करना पड़ेगा। जैसे ही dividend पर कोई अपडेट आएगा इसके पर भी हम आपको इन्फॉर्म जरूर करेंगे। आज के वीडियो में इतना ही। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you.